तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास नाइन्थ का एक्सरसाइज 10.1। इसमें एक ही एक्सरसाइज है, छः क्वेश्चन है। इसका इंट्रोडक्शन पार्ट मैं पहले ही कर बना दिया मैंने वीडियो, तो उसको जाके देख लेना आराम से, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। देखो क्वेश्चन को सोल्व करना है Heron's फॉर्मूला की मदद से, वरना हमारे पास इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया पहले से होता है। अब देखो यहाँ पे क्या है कि a traffic signal board, question को रीड करते हैं पहले आराम से और फिर ज़रा देखते हैं कि है क्या इसमें। अ ट्रैफिक सिग्नल बोर्ड एक सिग्नल बोर्ड है जिसमें लिखा हुआ है स्कूल अहेड, मतलब स्कूल आगे की तरफ है। उससे मतलब नहीं है, इस ट्रायंगल शेप से मतलब है और इसके एरिया निकालने से मतलब है, ठीक है। बोला क्या है, is an equilateral triangle, यानी कि ये सारी साइड बराबर है कि अगर ये ए है तो ये भी ए, ए तीनों ए है, कोई ए बी सी नहीं है, तीनों की तीनों ए है, ठीक है। विद साइड ए यहाँ पे लिखा हुआ है। अच्छा, find the area of signal board, area निकालना है हमें सिग्नल बोर्ड का, ये याद रखना है। बस करना क्या है, Heron's फॉर्मूला की मदद से, यानी कि Heron's फॉर्मूला का यूज़ करना पड़ेगा। और ये साइड भी नहीं दे रखी एक्चुअल में कि साइड कितनी है, बस इतना बता रखा है कि पेरीमीटर कितना है, 180 सेंटीमीटर, उससे हम निकाल देंगे साइड और फिर एरिया भी निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले Heron's फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। सबसे पहले एस निकालेंगे। एस इक्वल टू क्या होता है, A plus B plus C by two. ध्यान से समझना क्वेश्चन को, ठीक है। अब ये सब बराबर है तो मैं इन सबको लिख सकता हूँ A plus A plus A by two. यहाँ पे क्या हो गया, एस की वैल्यू क्या आ गई, थ्री ए बाई टू। यहाँ से मेरे पास आया एस की वैल्यू। एस क्या होता है हमारा, एस होता है हमारा सेमी पेरीमीटर, वो हमें निकालना पड़ता है फॉर्मूला अप्लाई करने के लिए, ठीक है। ये आ गया। अब इस एस की वैल्यू को मैं क्या करता हूँ, मैं पुट कर रहा हूँ फॉर्मूले में। यहाँ से फॉर्मूला क्या है हमारे पास, S, S of A, S of B और साथ में एस ऑफ सी। इसमें हमें अप्लाई करना है इसको। अब ये एस की वैल्यू जो भी आई इसी को अप्लाई करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास अलग अलग नंबर वहाँ पे गिवन नहीं है, कोई, कोई भी हमें मतलब ए की वैल्यू चार पाँच छः नहीं दे रखी, ठीक है। तो इसको सोल्व करते हैं सीधा। यहाँ पे क्या बनेगा, ये हो गया एस। अब मैं इसको लिख सकता हूँ एस माइनस ए, बिल्कुल इसको भी लिख सकता हूँ एस माइनस ए, क्योंकि यहाँ पे ये सब बराबर है इसलिए सबको ए ए लिख सकते हैं हम। यहाँ पे भी आ जाएगा एस माइनस ए, ठीक है। अब फिर से देखो अब क्या करूँगा मैं, अब यहाँ से ये हो गया एस और यहाँ पे हो गया एस माइनस ए का क्यूब, क्योंकि यहाँ पे कितनी बार आ गया ये, ये तीन बार आ गया, एक दो तीन, तो इसको मैंने एक ही बार में शॉर्टकट में लिख दिया क्यूब। अब यहाँ पे कुछ हम कर नहीं सकते, लेकिन यहाँ से हम इस एक्स की वैल्यू को सोल्व कर सकते हैं। इस वैल्यू को मैं उठा के एस की जगह पर रखने वाला हूँ। यहाँ से देखो एस क्या है हमारे पास, थ्री ए बाई टू, यहाँ पे मैंने लिख दिया थ्री ए बाई टू, ये हो गया। अब फिर से क्या लिखना पड़ेगा, थ्री ए, यहाँ पे फिर से ऐसा ना, तो थ्री ए बाई टू लिख दिया दोबारा। अब नीचे यहाँ पे क्या है ए और यहाँ पे इसका क्यूब, इसको सोल्व करेंगे तो वहाँ पर एक फॉर्मूला आएगा। ये इसलिए अप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे बोला यूजिंग Heron's फॉर्मूला, तो उसको करना ही पड़ेगा। आगे सोल्व करते हैं अब इसको। अब देखो इतना बन गया हमारे पास। यहाँ से इसको सोल्व करें तो under root three A by two तो ये बाहर है यहाँ पे, ठीक है। इनको सोल्व करना है, देखो इन इसके नीचे मैं लगा रहा हूँ वन और यहाँ पे लेने वाला हूँ इसका एलसीएम, तो ब्रैकेट में मल्टीप्लाई ना, हाँ, तो इसका एलसीएम क्या आएगा, टू और वन का क्या आएगा, टू आ जाएगा एलसीएम। अच्छा टू को इस टू को इस टू से करेंगे सेम, तो यहाँ पे थ्री आ गया अपने पास और निशान आ जाएगा माइनस का, और फिर यहाँ पे क्या होगा, जैसे टू को वन से करेंगे तो यहाँ पे कितना बन जाएगा, ये हो जाएगा टू ए और पावर में क्यूब तो लगा ही हुआ है, ठीक है। अंडर रूट आगे देखते हैं, ये हो जाएगा थ्री ए बाई टू यहाँ पे बन जाएगा थ्री ए में से टू ए गया तो क्या बच गया, ये बन जाएगा ये ए बाई टू का क्यूब, क्योंकि देखो थ्री ए में से टू ए गया, ए बच गया, नीचे तो दो है ही, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करने के लिए ना इसको ओपन कर देता हूँ ताकि तुम्हें थोड़ा क्लियर हो जाए ना, वरना करने को तो इसको मैं डायरेक्ट भी लिख सकता हूँ, पर थोड़ा सा हर एक वर्ड को लिखूंगा यहाँ पे मैं, ठीक है। थ्री मल्टीप्लाई थ्री ए का क्या मतलब होता है, देखो थ्री ए का खुद का मतलब भी थ्री मल्टीप्लाई ए होता है, ठीक है। मल्टीप्लाई यहाँ पे ए कितनी बार है, तीन बार, एक दो तीन, ठीक है। नीचे क्या है हमारे पास, नीचे है टू मल्टीप्लाई, यहाँ पे कितनी बार टू है, तीन बार, तो two multiply two multiply two. अब देखो यहाँ पे इससे एक्चुअल हम नंबर्स को बाहर निकालेंगे, तो देखो यहाँ पे ये एक पेयर बना है ए का, इससे एक ए बाहर आ गया, सीधी बात। एक और पेयर बना है ए का, यानी कि ए मल्टीप्लाई ए ऊपर बाहर आ गया। इससे एक पेयर बना है कितना अपना दो का, और एक और दो बाहर आ जाएगा यहाँ से, क्योंकि दो का पेयर बनता ही ए, रूट से बाहर आ जाती हैं चीज़ें, ठीक है। लेकिन रूट में क्या रह गया, रूट में रह गया तीन, ठीक है। इसको सोल्व करें आगे तो क्या बनेगा, ये देखो ये हो गया रूट थ्री ए और ए स्क्वायर बाय फोर, मतलब इसको अप्लाई करो, आंसर निकाल दो क्वेश्चन का। ये हमारे पास आ, आ गया एरिया कि root three by four A square हमारे पास वैसे भी इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है, वो Heron's फॉर्मूला से ही बनाया गया है, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम इसको। अब इसको अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा क्या कि हमारे पास इसका पेरीमीटर हो। पेरीमीटर है, पेरीमीटर से निकालेंगे साइड, ठीक है। तो पेरीमीटर क्या होता है, पेरीमीटर होता है हमारे पास S one plus S two plus S three. यहाँ पे सारे के सारे ही एस वन है, यानी कि पेरीमीटर हमें दे रखा है एक सौ अस्सी और यहाँ पे हो जाएगा थ्री एस वन, क्योंकि देखो इसको भी एस वन मानूंगा, इसको भी एस वन मानूंगा, तो थ्री एस वन लिख सकता हूँ एक साथ। यहाँ से एस वन की वैल्यू क्या आएगी, बेसिकली एस की वैल्यू, ये हटा ही देता हूँ मैं, क्योंकि जब तीनों बराबर है वन टू थ्री लिखने की जरूरत नहीं है हमें, ठीक है। तो थ्री एस हो गया, ठीक है, ये थर्टी फाइव नहीं है। अब वन एट्टी के पास ये थ्री जाएगा, इसको डिवाइड कर देगा, यहाँ पे आ गई इसकी वैल्यू सिक्सटी, यानी कि जो साइड है, जो जो सारी के सारी वैसे भी इक्वल है, तो सेंटीमीटर में था क्वेश्चन, मीटर में था, हाँ वैसे भी सेंटीमीटर में ही होगा, इतना बड़ा बोर्ड तो होगा नहीं। तो साइड निकली है ये, इसको ये मत समझना कि यहाँ पे जो ये वैल्यू निकाली थी मैंने, ये ये सेमी पेरीमीटर है, यहाँ पे साइड ऑफ ट्रायंगल निकाली, ये साइड ऑफ ट्रायंगल पेरीमीटर से निकाली, इस वाले क्वेश्चन, इस वाली लाइन को उठा के अभी तक इसको सोल्व किया इतने हिस्से को, ठीक है। वन एट्टी था टोटल तीनों का जोड़, अब तीनों एक ही हैं तो सीधा थ्री एस लिख दिया मैंने, थ्री इधर चला गया तो यहाँ पे आ गया अपने पास साइड की वैल्यू सिक्सटी आ गई। अब निकालना है एरिया, एरिया के लिए हमने फॉर्मूला जुगाड़ कर रखा है पहले से, तो एरिया निकाल दो। अब एरिया ऑफ ट्राइंगल के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला है, root three by A square, नहीं root three by four A square. अब यहाँ पे ए क्या है, ए बेसिकली वहाँ पे साइड ऑफ ट्राइंगल होती है, तो यहाँ पे लिख देते हैं इस ए की वैल्यू, तो ये हो गया root three by four A, A कितना है सिक्सटी, यानी कि मल्टीप्लाई में सिक्सटी का ए का स्क्वायर हो रहा है तो सिक्सटी का भी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आ गया root three by four, sixty का स्क्वायर कितना होता है, ये हो जाएगा हमारे पास थ्री सिक्स ज़ीरो ज़ीरो, जो कि इससे कटेगा नाइन हंड्रेड पे, ठीक है। तो क्या बचा हमारे पास टोटल नाइन हंड्रेड बचा हुआ है और रूट थ्री बचा हुआ है। तो फाइनल आंसर क्या आएगा हमारे पास इसका, nine hundred root three centimetre square. ये आ गया पहले क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अब हम आते हैं आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर टू में।
अब हम आते हैं सेकंड क्वेश्चन।
देखो क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोला हमें कि अ ट्रायंगुलर साइड वॉल्स, मतलब एक बेसिकली क्या है, फ्लाई ओवर है, ठीक है। यहाँ से इसके आसपास से कार्स जा रही हैं कई सारी, तो यहाँ पे ना ट्रायंगुलर साइड वॉल्स है, यहाँ पे मतलब खाली जगह है जिसमें एडवर्टीजमेंट के लिए लोग ऐड लगाते हैं, पर ये ऐड लगाने के लिए ना चार्ज लगा रखा है कि एक साल में तुम्हें पाँच हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, ठीक है। तो एक कंपनी हायर करती है तीन महीने के लिए उसको, तो फिर उसको यहाँ पे तीन महीने अगर यहाँ पे या यहाँ पे लगाना है तो कितना उसको तीन महीने में पैसे देने पड़ेंगे उसको, ये निकालना है। उसके लिए पता चलेगा, देखो पाँच हज़ार चार्ज करती है पर पाँच हज़ार चार्ज करती है पर मीटर स्क्वायर पे, मतलब हर एक मीटर स्क्वायर पे। अब मान लो यहाँ से पहले हम इसका एरिया निकालना पड़ेगा कि कितना मीटर स्क्वायर ये टोटल है, उसको फिर उस हिसाब से मल्टीप्लाई करेंगे कि तीन महीने का आ जाए। तो Heron's फॉर्मूला है ही हमारे पास, तीनों साइड रखिए वन ट्वेंटी टू, वन ट्वेंटी और ट्वेंटी टू, ठीक है। तो सोल्व करते हैं इसको सीधा। देखो सबसे पहले सबसे पहले निकालेंगे हम semi perimeter A B C, कितना कितना दे रखा है हमारे पास, वो है one twenty two plus one twenty और प्लस ट्वेंटी टू। यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास इसकी वैल्यू वन फोर्टी फोर और टू सिक्सटी फोर बाई two, और यहाँ पे भी बन जाएगा वन थर्टी टू, यानी कि एस की वैल्यू आ गई वन थर्टी टू मीटर, ठीक है। अभी इसको Heron's फॉर्मूला में अप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा। Heron's फॉर्मूला क्या है हमारे पास, Heron's फॉर्मूला बेसिकली एरिया के लिए यूज होता है, area equal to S of S A, S B और एस सी, ठीक है। ए बी सी की वैल्यू हमें पता ही है। यहाँ से अब देखो एस की वैल्यू कितनी आई है, वन थर्टी टू, यानी कि वन थर्टी टू, फिर से एस है one thirty two minus A, A क्या है फर्स्ट वाली टर्म मान लो, तो ये थी अपने पास one twenty two. B, B से पहले फिर से एस लिखना है, one thirty two minus minus कितना करना है, वन ट्वेंटी। फिर आ गया हमारे पास सी, सी भी फिर से one thirty two minus twenty two आ गया, क्लियर। अब इन सबको नॉर्मली सब्ट्रैक्ट कर देंगे यहाँ से। अब देखो वन थर्टी टू तो बाहर है तो ऐसे ही रहेगा। अब वन थर्टी टू में से वन ट्वेंटी टू माइनस करेंगे, यहाँ पे आ गया हमारे पास, ये सब मल्टीप्लाई में ब्रैकेट के बाद तो मैं मल्टीप्लाई लगा रहा हूँ सीधा, तो यहाँ पे आ गया हमारे पास टेन बचा, यहाँ पे कितना बचा, यहाँ पे बचेगा ट्वेल्व, और यहाँ पे कितना बचेगा, यहाँ पे बचेगा पूरा का पूरा हंड्रेड, वन थर्टी टू से हंड्रेड नहीं वन हंड्रेड टेन बचेगा, वन थर्टी टू से ट्वेंटी टू है, हाँ। तो ये आ गए नंबर्स। अब इसको भी ओपन कर लेते हैं कि इनको हम किस किस फॉर्म में लिख सकते हैं ताकि कॉमन निकल जाए और फिर वो रूट से बाहर आ जाए चीज़ें, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे, देखो वन थर्टी टू किस किस का मल्टीप्लाई होता है, वो होता है ट्वेल्व मल्टीप्लाई इलेवन का, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है वन थर्टी टू आता है, मल्टीप्लाई टेन तो है ही और मल्टीप्लाई फिर से ट्वेल्व तो है ही, और ये वन हंड्रेड टेन को क्या लिख सकते हैं, टेन मल्टीप्लाई इलेवन लिख सकते हैं।
इलेवन टेन सा वन हंड्रेड टेन ही तो होता है, ठीक है। अब यहाँ से देखो पेयर किस किस के बन रहे हैं, जिस जिसके पेयर बनेंगे ना उनको हम बाहर निकाल सकते हैं। एक बारह ये रहा और एक और ये रहा, तो एक बारह तो बाहर आ गया मल्टीप्लाई, एक ग्यारह यहाँ पे, एक ग्यारह यहाँ पे, ये भी बाहर आ गया, एक दस यहाँ पे, एक दस यहाँ पे, ये भी बाहर आ गया, यानी कि रूट के अंदर कुछ भी नहीं बचा, ठीक है। तो सारे नंबर बाहर आ गए। अब इनको मल्टीप्लाई कर दो, इससे कितना आया था, इन दोनों से वन थर्टी टू आया था, वन थर्टी टू को टेन से करेंगे तो वन थ्री टू जीरो आ जाएगा आंसर, ठीक है, मीटर स्क्वायर। ये आ गया हमारे पास कि कितना एरिया है इस वाले हिस्से का, ये हमने निकाल दिया यहाँ पे एरिया तो हमने निकाल दिया। अब हमें प्राइसिंग भी बतानी है, ठीक है। तो प्राइसिंग देखते हैं या फिर कॉस्ट देखते हैं। Cost of three months, three months का कैसे निकालेंगे, देखो एरिया मल्टीप्लाई कॉस्ट होता है, ठीक है। अब एरिया, एरिया कितना है, एरिया आया है one three two zero multiply, अब कॉस्ट कितनी है, कॉस्ट है फाइव थाउजेंड, पर फाइव थाउजेंड में एक ये हिसाब बनेगा यहाँ पे कि ये पूरे साल की है, यहाँ पे पर ईयर की के, पर हमें साल की बात नहीं करी, हमसे पूछा है सिर्फ तीन महीने के लिए ना, तो इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा थ्री बाई ट्वेल्व से, क्योंकि एक साल में बारह महीने, उसमें से तीन महीने चाहिए हमें, ठीक है। अब इसको सोल्व कर दो, तो देखो ये ट्वेल्व और ये इसी से मिलके बना है, यहाँ पे हमने अभी देखा था कई बार कि इलेवन और ट्वेल्व से मिला के आया था, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास hundred and ten. Hundred and ten को मैं थ्री से कर दूंगा तो ये हो जाएगा three hundred thirty multiply five hundred, नीचे वन, नहीं, फाइव थाउजेंड नीचे वन बचा यहाँ पे, ठीक है। अच्छा इनकी बात करें तो थर्टी थ्री फाइव से कितना होता है, वन सिक्सटी फाइव होता है, और one two three four, four zero लगा देंगे आगे, ये हो गया मल्टीप्लाई, और ये आंसर है अपना रुपीज़ में कि तीन महीने के लिए उसको कितना भरना पड़ेगा, इतना, ठीक है, इसका आंसर आ गया। अब हम आते हैं इसके नेक्स्ट, अब हम आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर थ्री में। देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें क्या बोला है कि एक स्लाइड है एक तरीके से, इसमें ना कुछ कोट लिखा हुआ है, मतलब पार्क के बाहर एक स्लाइड है, इसमें पार्क के बारे में कुछ लिखा है कि पार्क को ग्रीन रखना है, ऐसे ऐसे करके कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। हमें क्या बताना है कि एक कंपनी इसको हायर कर रही है यहाँ पे, और इसमें इतने हिस्से में क्या करना चाहती है, इस वाले हिस्से में पेंट करना है इसको यहाँ पे, इस पूरे हिस्से में, ठीक है। तो देखा जाए तो यहाँ पे क्या है, ये एक ट्राइंगल है इस वाले हिस्से में, Heron's फॉर्मूला से इसका एरिया निकालना है, क्योंकि फाइनली लास्ट में हमने एरिया ही पूछा है कि कितना एरिया पेंट करना पड़ेगा, और तीनों साइड से हमें दे रखा है कि एक पंद्रह है, ग्यारह है और छः है, पंद्रह ग्यारह छः, ठीक है। तो Heron's फॉर्मूला सीधा अप्लाई करते हैं और आंसर निकालते हैं इसका। देखो सबसे पहले एस निकालेंगे semi perimeter, A B C by two, और एस कितना आ जाएगा, fifteen plus eleven plus six by two, ये हो जाएगा मिलके ट्वेंटी वन और थर्टी टू बाई टू, यानी कि कितना हो गया सिक्सटीन आ गया, यानी कि एस की वैल्यू आ गई हमारे पास सिक्सटीन, सेमी पेरीमीटर आ गया। अब यहाँ से इसको इसमें अप्लाई कर दो area, area equal to, area वहीं निकालते हैं, जगह बहुत है, हाँ, area equal to क्योंकि अब हमें वो कोई मल्टीप्लाई तो करना नहीं है रुपीज़ में निकाल के। S of, S of A B और सी, ठीक है। तो एस कितना है हमारे पास, सिक्सटीन, यानी कि सिक्सटीन, फिर सिक्सटीन माइनस फिफ्टीन, फिर सिक्सटीन माइनस इलेवन, फिर सिक्सटीन माइनस सिक्स, ठीक है। इसको सोल्व करो। अब नॉर्मल माइनस कर लो, ये सिक्सटीन आ जाएगा यहाँ पे, इससे इसको माइनस करेंगे तो क्या आएगा वन, इन दोनों को माइनस करेंगे तो क्या आएगा फाइव, और इन दोनों को माइनस करेंगे तो क्या आएगा टेन, ठीक है। ब्रैकेट का मतलब है सब मल्टीप्लाई में, सबको मैं मल्टीप्लाई में लिख देता हूँ। Sixteen multiply one multiply five और मल्टीप्लाई टेन, इनको थोड़ा थोड़ा ओपन करते हैं। सिक्सटीन का मतलब क्या है, two multiply two multiply two multiply two, इसका टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट टू सिक्सटीन, ठीक है। मल्टीप्लाई वन, देखो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन गया, वन से कोई, कोई चेंज नहीं आएगा, फाइव यहाँ पे आ गया हमारे पास। और इसका क्या मतलब होता है, फाइव टू ज़ा टेन, तो टू फाइव ज़ा टेन मैंने यहाँ पे लिख दिया। टेन को ओपन करा इसमें, फाइव ऐसे कैसे, वन से मल्टीप्लाई करने के बाद कोई चेंज नहीं आएगा तो वन से टू को कर दिया मान लो, और ये हो गया सिक्सटीन, ठीक है। अब देखो इसमें से बाहर कौन कौन आएगा, इनका पेयर बन गया, एक टू बाहर आ गया, ठीक है। इन दोनों का पेयर बन गया, एक और टू बाहर आ गया। फाइव और फाइव का एक पेयर बन गया, एक फाइव बाहर आ गया। ये वाला, अ, टू रह गया, एक ये वाला बस, तो ये यहाँ रह जाएगा। अब इनको मल्टीप्लाई कर लो, टू टू ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, यानी कि twenty root two, question metre में है ना, तो मीटर स्क्वायर, यानी कि इतना उनको एरिया पेंट करना पड़ेगा उस ट्राइंगल को पूरा कवर करने के लिए, ठीक है। अब आते हैं question number four. Question number four में, क्वेश्चन नंबर फोर आसान है थोड़ा। इसमें क्या बोला कि find the area of triangle. Area of triangle निकालना है हीरोन्स फॉर्मूला से, एक तो ये हो गया। दूसरा बोला कि इसकी दो साइड दे रखी है, तीन साइड नहीं दे रखी, ये पेरीमीटर दे रखा है फोर्टी टू। इस पेरीमीटर से पहले क्या करेंगे, तीसरी साइड निकालेंगे, उसके बाद हीरोन्स में अप्लाई करके एरिया निकाल देंगे, ठीक है। सोल्व करते हैं इसको। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल क्या होता है वो, S one plus S two plus S three. Perimeter of triangle कितना दे रखा है, forty two, equal to S one मान लो पहली और एस टू मान लो दूसरी, और इसको एस थ्री को मान लेते हैं हम थर्ड साइड। तो ये हो जाएगा फोर्टी टू और ये वो तो वहाँ पे प्लस हो गया ट्वेंटी एट आ जाएगा। एस थ्री यहाँ पे है अभी, इन दोनों को प्लस करा है मैंने, ठीक है। अब फोर्टी टू के पास ट्वेंटी एट आ जाएगा, यहाँ पे माइनस में एस थ्री, इन दोनों को माइनस करेंगे तो फोर्टीन आ गया, यानी कि एस थ्री कितना है हमारे पास, फोर्टीन है। अब यहाँ पे हमारे पास थर्ड साइड आई है, ठीक है, पहली दो ये और एक ये। यहाँ से अब हम क्या करते हैं, एस निकाल लेते हैं, सेमी पेरीमीटर, वो क्या होगा, A plus B plus C by two, यानी कि कितना, eighteen plus fourteen plus ten by two, और ये हो जाएगा मिलके फोर्टी टू बाई टू, यानी कि ये आ जाएगा एस हमारे पास ट्वेंटी वन, ठीक है। यहाँ पे एस की वैल्यू आ गई। अब इसको फॉर्मूले में अप्लाई कर दो और आंसर भी आ जाएगा। एरिया, एरिया ऑफ ट्राइंगल।
Heron's formula क्या है अपने पास? Under root S of S minus A S minus B और एस माइनस सी ठीक है? एस की वैल्यू क्या है अपने पास? ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन माइनस ए कितना है? ए है हमारे पास एटीन बी है हमारे पास फोर्टीन और सी है हमारे पास टेन। इसमें तुम आगे पीछे भी लिख सकते हो इसको ए बी सी को जो मर्ज़ी मान सकते हो, ठीक है? क्योंकि इसमें हमें पर्टिकुलर एंगल नहीं रखा ना ट्रायंगल का, इसमें बस हमें रैंडम निकालने इसमें आंसर देखो। अब देखो क्या करेंगे यहाँ पे ट्वेंटी वन यहाँ पे बचा हुआ है, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा, ये आ गया हमारे पास थ्री, सब मल्टीप्लाई में ब्रैकेट है तो मल्टीप्लाई इसको माइनस करेंगे तो कितना आ गया सेवन, इसको माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा इलेवन। अब देखो यहाँ से मैं ट्वेंटी वन को क्या लिख सकता हूँ, ट्वेंटी वन के अगर मैं फैक्टर करूँ तो हो जाएगा three multiply seven multiply three multiply seven और लास्ट में यहाँ पे आ जाएगा इलेवन। अब देखो यहाँ पे कि थ्री से दो थ्री बन रहे हैं पेयर, तो एक थ्री आ गया यहाँ पे बाहर। दूसरी बात करें तो ये दो सेवन के पेयर बन रहे हैं, एक सेवन आ गया बाहर, लेकिन ये जो इलेवन है इसके साथ किसी का भी कोई पेयर नहीं बनेगा, तो यहाँ पे ये इलेवन अंडर रूट में रह जाएगा। और जो इसका फाइनल आंसर आएगा इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा ट्वेंटी वन रूट इलेवन, और इसमें हम क्या लगाएंगे, मीटर लगाएंगे या सेंटीमीटर, तो क्वेश्चन में है सेंटीमीटर ना, तो यहाँ पे हम लगा देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर फाइव फाइव में। देखो question number five question number four की तरह ही है। इसमें क्या बोला है कि साइड्स ऑफ अ ट्राइंगल का रेशो दे रखा है और पेरीमीटर दे रखा है, यानी कि पेरीमीटर और रेशो के साथ पहले तीनों साइड निकालनी पड़ेगी फिर एरिया निकालना पड़ेगा। तो मतलब पहले से थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा काम है, लेकिन जैसे उसमें दो साइड थी, एक माइनस करना था, इसमें रेशो के हिसाब से करेंगे तो सिंपल तरीके से सॉल्व हो जाएगा, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। सबसे पहले हम करते हैं लेट, फर्स्ट साइड को मान लेते हैं। देखो तीन साइड है, तीनों का रेशो दे रखा है, तो फर्स्ट साइड को मान रहा हूँ मैं ट्वेल्व एक्स, सेकेंड साइड को मैं मान रहा हूँ second side equal to seventeen x, और थर्ड साइड को जिस हिसाब से रेशो दे रखा है उस हिसाब से इसको हम मान के चल रहे हैं, ये हो गया ट्वेंटी फाइव एक्स। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें क्या बोल रखा है कि इसका पेरीमीटर दे रखा है, तो पेरीमीटर कितना है, पेरीमीटर होता क्या है, तीनों साइड का सम, यानी कि twelve x plus seventeen x plus twenty five x equal to कितना है फाइव हंड्रेड फोर्टी, ठीक है। तो ये तीनों साइड का सम कितना आएगा, पाँच सौ चालीस आएगा। तो ये ट्वेल्व और सेवनटीन और ट्वेंटी फाइव मिलकर हो जाएंगे फिफ्टी फोर एक्स, और यहाँ पे है फाइव हंड्रेड फोर्टी, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई five hundred forty by fifty four, और ये इसके टेन पे चला जाएगा। यहाँ से हमारे पास एक्स की वैल्यू आई है टेन, अभी कोई साइड नहीं आई है पर एक्स की वैल्यू आ गई है। अब देखो पहली वाली साइड को हमने क्या माना है, तो हमारी फर्स्ट साइड जो है, फर्स्ट साइड वो थी हमारी ट्वेल्व एक्स, यानी कि ट्वेल्व मल्टीप्लाई एक्स कितना है टेन, यानी कि वन ट्वेंटी। दूसरी सेकेंड साइड निकालते हैं तो वो कितनी है सेवनटीन एक्स, यानी कि seventeen multiply ten one seventy degree, degree नहीं साइड है, ठीक है। तीसरा थर्ड साइड निकालते हैं तो कितना है ट्वेंटी फाइव एक्स, यहाँ पे twenty five x equal to twenty five multiply ten equal to two fifty. तो ये आ गई तीनों सेंटीमीटर में हमारे पास, सेंटीमीटर में क्वेश्चन, हाँ ठीक है। अब यहाँ से क्या करो, पहले तो एस निकाल लेते हैं। एस निकालेंगे तो one twenty plus one seventy plus two fifty by two, इनका निकालेंगे सबसे पहले तो हमारे पास कितना आएगा, यहाँ ही लिख देते हैं नीचे, ये आ जाएगा फिफ्टी फोर आया था ना, तो यानी कि फाइव फोर्टी आ जाएगा बाय टू लग जाएगा यहाँ पे। तो टू से अगर इसको कट करेंगे तो एस की वैल्यू जो आएगी हमारी वो आएगी टू सेवेंटी, यानी कि S equal to two hundred seventy आ जाएगा। ये आ गया एस। अब यहाँ पे एस भी आ गया तो हम नॉर्मल तरीके से इसका एरिया भी निकाल सकते हैं। एरिया का फॉर्मूला हमारे पास वही है हेरोन्स का, under root S of S minus A, S minus B और एस माइनस सी, ठीक है। वैल्यू पुट कर दो इसमें, एस की वैल्यू कितनी है टू हंड्रेड सेवेंटी, और फिर यहाँ पे two hundred seventy minus A कितना है, ए है वन ट्वेंटी, बी कितना है two hundred seventy minus one seventy, और सी कितना है, सी यहाँ नीचे लिख रहा हूँ two hundred seventy minus two fifty, ये तीनों साइड लिख दी मैंने, ठीक है। ये रूट इनके ऊपर भी है मान लेना, यहाँ पे जगह कम पड़ गई थी इसलिए नीचे लिखा। अब देखो इसको माइनस करते हैं तो टू सेवेंटी तो बाहर ऐसे ही रहेगा, मल्टीप्लाई में आएगा, यहाँ पे आ गया कितना आएगा वन फिफ्टी आ गया, यहाँ पे कितना आएगा ये आ जाएगा वन हंड्रेड सेवेंटी ना तो हंड्रेड आ जाएगा, और यहाँ पे ट्वेंटी। अब इनको ब्रेक कर लेते हैं जिस हिसाब से ये बाहर बनेंगे पेयर में। तो देखो टू सेवेंटी का मतलब क्या है कि twenty seven multiply ten, fifteen का मतलब है फिफ्टीन मल्टीप्लाई टेन, इस हंड्रेड का मतलब क्या है टेन मल्टीप्लाई टेन, और इसका मतलब क्या है ट्वेंटी का टू मल्टीप्लाई टेन। यहाँ से देखो कि सबसे पहले तो अभी और भी ब्रेक करूँगा मैं, पर पहले यहीं पे देख लेते हैं कि क्या क्या बाहर आ जाएंगे। तो इस वाले टेन से इस वाले टेन से एक टेन बाहर आ गया, और भी करूँगा अभी बीच में, इन दोनों से क्या हुआ एक और टेन बाहर आ गया। अब वहाँ पे एक टेन बचा हुआ है, ठीक है, लेकिन अगर ये दोनों निकाल दिए मैंने तो बचे क्या है, जिसमें से एक ट्वेंटी सेवन बचा हुआ है। ट्वेंटी सेवन को मैं लिखने जा रहा हूँ three multiply three multiply three, three three nine, nine three twenty seven होता है, ठीक है। अच्छा इस फाइव को क्या लिख सकते हैं, थ्री मल्टीप्लाई फाइव लिख सकते हैं। अच्छा ये हो गया, ये हो गया, टेन भी दोनों हो गए यहाँ के, और टू को तो मैं टू ही लिखूंगा यहाँ पे, और टेन लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई फाइव। अब देखो और क्या क्या बाहर आएगा, यहाँ तो हंड्रेड हो गया, ठीक है। अब ये दोनों थ्री से एक थ्री बाहर, इन दोनों से एक और थ्री बाहर, इस फाइव और इस फाइव से एक फाइव बाहर, और इन दोनों टू से एक टू बाहर, यानी कि कुछ भी नहीं बचेगा यहाँ पे। अब इनको नॉर्मल मल्टीप्लाई करना है हमें, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, और ये कितना हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, तो नाइन टेन नाइन्टी, नाइन्टी और इसको करेंगे तो नाइन थाउजेंड आ जाएगा। और क्वेश्चन सेंटीमीटर में, तो सेंटीमीटर स्क्वायर ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब आते हैं इसके आखिरी क्वेश्चन, एक्सरसाइज के लास्ट क्वेश्चन पे। देखो इसमें क्या बोला है कि एक आइसोसेलेस ट्रायंगल, आइसोसेलेस ट्रायंगल कैसा ट्रायंगल होता है जिसमें दो साइड बराबर होती है, ये वाली दो साइड मान लो बराबर है, जिसमें से एक साइड इक्वल, इक्वल साइड में से एक कितनी है बारह सेंटीमीटर की है एक साइड। अब हमें ये बताना है कि देखो ये बारह है तो ये भी बारह होगी, हमें बस इसका साइड निकालनी, जिसके लिए हमें पेरीमीटर भी गिवन है यहाँ पे कि पेरीमीटर में कितना दे रखा है, वो दे रखा है हमें थर्टी सेंटीमीटर। तो तीसरी साइड निकालनी और एरिया निकाल देना, मतलब ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, वैसी टाइप से हो जाएगा आराम से, ठीक है। तो सोल्व करते हैं इसको। सोल्यूशन, सबसे पहले निकालते हैं इसके पेरीमीटर की मदद से थर्ड साइड। तो पेरीमीटर इक्वल टू कितना है, S one plus S two plus S three होता है। पेरीमीटर दे रखा है थर्टी, एस वन कितना है, एक ट्वेल्व है, दूसरी भी ट्वेल्व है, तीसरी पता नहीं है, उसको एक्स मान लेते हैं। तो ये हो जाएगा thirty equal to twelve twelve twenty four plus x, और एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फोर यहाँ पे जाके माइनस, तो एक्स की वैल्यू आ गई सिक्स, यानी जो एक्स है, यानी कि जो थर्ड साइड है ये है सिक्स। यहाँ पे हमें ये भी क्लियर हो गया ये, ठीक है, इक्वल नहीं है इनके, हाँ। तो अब देखो यहाँ से क्या करते हैं, तीनों साइड है, सबसे पहले सेमी पेरीमीटर निकालते हैं और Heron's फॉर्मूला लगा के आंसर निकाल देंगे। तो ये हो जाएगा twelve plus twelve plus six by two, twelve plus twelve twenty four, thirty by two कितना हो जाएगा, हाफ, फिफ्टीन, यानी कि एस की वैल्यू कितनी आ गई, एस आ गया है हमारे पास फिफ्टीन। अब इसका आंसर निकाल लेते हैं Heron's फॉर्मूला अप्लाई करके। Area, area equal to under root S of S minus A, S minus B, S minus C, ठीक है। तो एस कितना है, एस है हमारे पास फिफ्टीन, तो फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस ए ट्वेल्व है, फिफ्टीन माइनस बी भी ट्वेल्व है, और फिफ्टीन माइनस जो सी निकाला वो हमने सिक्स निकाला है, ठीक है। अब इसको सोल्व कर देते हैं, माइनस कर दो इनको, फिफ्टीन यहाँ रह जाएगा, मल्टीप्लाई ये कितना थ्री बचेगा, इसमें भी थ्री बचेगा, इसमें कितना बचेगा नाइन, ये हो गया नंबर हमारे पास, ठीक है। अब इनको सोल्व कर दो, क्या बचेगा हमारे पास, देखो ये फिफ्टीन है, फिफ्टीन को ब्रेक करूँगा तो किसमें थ्री मल्टीप्लाई फाइव फिफ्टीन होता है, इसको दो टुकड़े में तोड़ दिया, थ्री तो सबसे वैसे भी लोएस्ट टर्म है, ये भी थ्री, इसको मैं दो बार थ्री और लिख सकता हूँ, थ्री थ्री नाइन, ठीक है। अब देखो इन दोनों थ्री से एक थ्री बाहर, इन दोनों थ्री से एक और थ्री बाहर, अब एक फाइव बचा है और एक थ्री बचा है, और ना ये कॉमन बन के बाहर आएंगे तो ये अंदर ही रह जाएगा, तो फाइव थ्री फिफ्टीन, यहाँ पे बाहर है नाइन, अंदर है फिफ्टीन, क्वेश्चन सेंटीमीटर में था, हम्म, हाँ ठीक है, तो सेंटीमीटर स्क्वायर। ये कंप्लीट हो गई तुम्हारी एक्सरसाइज इसी के साथ, और ये चैप्टर भी कंप्लीट हो गया, इसमें एक ही एक्सरसाइज थी, ठीक है। अब मिलते हैं किसी नए चैप्टर में, तब तक that's it.